Hello friends, कैसे हूँ आप लोग? मैं हूँ आपका दोस्ताज और आप देखरें TakeDXP आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही important topic के बारे में बताऊंगा सारा basic knowledge जो होता है इसके बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा और ये वीडियो electrical engineer के लिए बहुत ही ज्यादा important है क्योंकि जब कोई भी इंडिया या अपने home country से दोबई में job करने के लिए आता है तो इसी field में उसको सबसे ज्यादा problem होता है तो ये जो है ये हमारा जो अभी मैं आपको बात करूँगा ये मैं आपको fire alarm system के बारे में बताऊंगा और ये जो fire alarm system है वो electrical engineer के scope में आता है तो इसलिए जो है electrical engineer को इस चीज़ का knowledge होना at least basic knowledge होना बहुत ही जरूरी होता है तो इस वीडियो में मैं आपको fire alarm system के बारे में सारा basic detail बताऊंगा कि वो क्या होता है और उसमें कौन कौन सा device यूस किया जाता है और वो किस तरह से मतलब काम करता है ये सारा कुछ मतलब basic knowledge आपको इस वीडियो को last तक देखने के बाद मिल जाएगा तो इस वीडियो को आप last तक जरूर देखें वो किस चीज का part है तो सबसे पहला जो होता है एक होता है fire protection system ये हमारा ये main हो गया fire protection system इसके अंदर जो है दो चीज होती है एक होता है fire fighting system और दूसरा होता है fire alarm system जो fire fighting system होता है वो mechanical engineer के अंदर में आता है और जो fire alarm system होता है वो electrical engineer के अंदर में आता है मतलब जनरली जो बड़ी कमपटी रहती है उसके अंदर फायर फाइटिंग के लिए मेकनिकल इंजिनियर हाईर किया जाता है और फाइर अलाम सिस्टम के लिए इलेक्ट्रिकल बढ़ कुछ छोटी कमपटी में एक ही इंजिनियर से दोनों काम करा लिया जाता है लेकिन जो एक standard है कि जो firefighting का काम है वो mechanical engineer करेगा क्योंकि उसमें piping होता है, pump होता है वो same same AC यानि चिलर या फिर plumbing का जो piping और pump होता है उससे similar होता है तो वो उसी तरह से काम करता है जैसे pump के size का calculation, pipe के size का calculation तो ये सारा कुछ mechanical engineer असानी से कर सकता है firefighting का जो system होता है, जो pipe होता है उसके लिए भी तो ये जो है, वो firefighting का काम, mechanical engineer का और जो fire alarm का काम होता है, वो क्योंकि वो उसमें wire होता है उसमें electronic device होती है, तो इसलिए वो fire electrical engineer के अंदर में आता है तो आपको ये चीज़ clear हो गया होगा अब दुसरा एक चीज़ है कि दोबई में जब कभी भी जो भी कोई बरा project होता है जो भी कोई building होता है, तो उसमें fire protection system का होना बहुत ही जरूरी होता है और यहाँ पर एक authority है, जो की fire protection system को देखती है उसका नाम है civil defense तो generally जो है, ये जो fire protection का जो drawing होता है fire fighting और fire alarm का drawing उसको first of all approval लेना पर इस drawing को civil defense से approval कराना परता है उसके बाद उसी की according site पर installation कराना परता है सारे devices का और उसके बाद उसका testing and commissioning करना परता है और उसके बाद civil defense inspection होता है मतलब civil defense site पर आएगा, ये सारा कुछ चेक करेगा और उसके बाद civil defense का certificate देगा क्योंकि जनरली जो electricity लेने के लिए भी civil defense का एक certificate लेना जमा करना जरूरी होता है दीवा में या फिर फिवा में तो इसलिए जो है ये fire alarm system, fire fighting system बहुत ही important हो जाता है और building के safety के लिए भी ये जो है बहुत ही ज्यादा important चीज़ है इसलिए यहाँ पर जो authority है जो government है वो इस चीज़ पर सबसे ज्यादा जोर देता है safety के उपर तो इसलिए fire alarm और fire fighting जो system है इसके उपर बहुत ही ज्यादा जो है इन लोग का focus रहता है और इसमें इन लोग किसी भी तरह का compromise नहीं करता है इसलिए इसका approval लेने में भी बहुत ज्यादा time लग जाता है inspection में भी कभी कभी दो तीन बार inspection कराना पड़ता है तो अभी मैं आपको detail में बताऊँगा fire alarm system के बारे में तो सबसे पहला जो चीज होता है fire alarm system में जो use किया जाता है वो हमारा होता है fire alarm panel यह जो देखो यह आप जो सामने देख रहे हो यह है हमारा fire alarm panel यहाँ पर आप देख सकते हो यह shield company बहुत ही famous company का यह panel है और यहाँ पर यह बहुत सारे brand का हो सकता है और यहाँ पर बट वो civil defense से approve होना चाहिए जो भी brand हम लोग use करें तो यह जो पैनल जेनरली इस तरह का दिखता है color difference हो सकता है different brand का different color होता है जेनरली बट fire alarm का devices जो पैनल जो होता है जेनरली red color का लोग prefer करते हैं और यहाँ पर आप देखो यहाँ पर यह लिखा हुआ है four loop यह देखो मतलब यह four loop का पैनल है two loop का भी होता है इसके लावा eight loop का भी होता है और यहाँ पर आपको बहुत सारे इसके जो है यह दिखाये हुए है कि यह जो है तो ये पैनल जो है, जनरली हम लोगो देखना होता है, कि हम लोगो कितना लूप हम लोगो चाहिए, मतलब हम लोगो का एरिया है, अगर बहुत बड़ा एरिया है, हमें 8 लूप चाहिए, तो वहाँ पर 4 लूप का पैनल नहीं लगा सकते हैं, 8 लूप का पैनल लगाना परेग उसके बाद जो दूसरा बहुत ही important जो है हमारा यह आप देख सकते हो यह device है बहुत ही important device है जो कि है हमारा smoke detector यह आप देख सकते है smoke detector ऐसा दिखता है generally जार जो भी बरान रहता है उसका smoke detector इसी तरह का दिखता है यह addressable type का है जनरली पहले हम लोग conventional use करते थे बट अभी जो है सारा addressable type का ही हम लोग device fire alarm में use करते हैं addressable का मतलब इसमें हम लोग एक address देते हैं digital address देते हैं और वो ही address जो है वो panel में show करता है तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह हमारा smoke detector इसका काम यह होता है कि जब कभी भी building में smoke जैसे हम लोग इसको fall ceiling के उपर लगाते हैं और जब fall ceiling के उपर इसको लगाते हैं तो यह smoke को sense करता है और signal जो है हमारे fire panel में भेजता है उसके बाद fire panel जो है वो signal sounder में भेज़ेगा और sounder जो है वो ring करेगा और ring करके जो है हमें पता चल जागा जो भी building में आदमी है उसको पता चल जागा कि fire हुआ है तो आदमी लोग alert हो जाएंगे बाहर निकल जाएंगे तो यह smoke detector का काम ही होता है कि जो है यह smoke को detect करेगा य इसका internal diagram है यह सब आप देख सकते हो उसके बाद wiring diagram भी आपको देखाया हुआ है तो वो आप हर एक device हर एक brand का अलग अलग होता है मैं यहाँ पर बास आपको overview दे रहा हूँ कि कौन चीज़ कैसा दिखता है यह heat detector है इसको भी false ceiling में लगाया जाता है यहाँ पे नाम आपको यह kitchen में जिनरी लगाया जाता है यहाँ पर heat source हो या transformer room में लगाया जाता है ठीक है या फिर जो है आपको garbage room में लगाया जाता है यह heat detector यह जो है heat एक limited जो temperature से अगर ज्यादा heat इसको नजर आएगा यह sense करेगा तो यह signal fire alarm panel में भेजेगा fire alarm panel जो है जो बेल रहता है alarm बेल उ इसके बाद यह बहुत ही important है यह है आपका manual pull station इसी को हम लोग break glass भी कहते हैं यह देखो addressable manual pull station सारे devices अब हम लोग जनरली addressable ही use करते हैं conventional बहुत कम ही fire alarm devices यूज़ करते हैं जनरली अभी जो है सारे conventional device खतम हो रहे हैं उसके यहाँ पर addressable manual pull station यह आप देख सकते हैं इसी को हम सथिनल का होता है इसमी को सब को सब को सिग्नल देता है मतलब साउंडर को तो साउंडर कैसा होता यहाँ जो सब कर giàτε सकते और इस तरह का होता है कि यह देखो हम भी कहते हैं यह various type का हो सकता है, ceiling mounted भी होता है, यह wall mounted यहाँ पर आप दिख रहा है, यह देखो open area sounder, weather proof sounder है मतलब यह, और इसका part number लिखा हुआ है आपका, और यहाँ UL approved है, यह भी UL listed है, यह आप देख सकते हो, और यह sounder इसका काम होता है, ring बजाना, bell बजाना ठीक है, जब इसको signal मिल देता है, fire alarm panel के तरफ से, fire alarm में signal कौन देता है, smoke detector, heat detector या फिर आपको manual police station यानी break glass, इसी तरह यहाँ पर यह देखो, conventional fire alarm bell है, यह जो की size में बड़ा होता है, यह भी हम लोग लगा सकते हैं, लेकिन इसको additional power supply का जरूरत परता है, तो generally हम लोग ज्यादार case में इस तरह का अगर जो है, हमारा fall ceiling का height अगर 6 meter से ज्यादा है, मतलब अगर जो open area आपका 6 meter से उपर है, तो उस case में जो है, यह जो है, हम लोग को smoke detector नहीं लगा सकते हैं, 6 meter से उपर अगर height है आपका, तो उस case में आपका beam detector लगेगा, beam detector भी smoke detector का ही काम करता है, उसमें एक receiver transmitter होता है, जो की high, जो जिसका floor height ज्यादा होता है, उसमें हम लोग use करते हैं, तो I hope कि आपको यह सारा device से आप समझ गया होगे, देख करके कि किस तरफ से दिखता है, इन लोगों का काम भी आपको पता चल गया होगा, यह सारा device एक दूसर से loop होता है, और जो है, पैनल में जो है, हर एक area जैसे ground floor में एक loop बनाया जाएगा, उसमें एक तरफ से wire आकर connect होगा पैनल में, और दूसरे तरफ से device में आकर फिर से दुबारा पैनल में connect होगा, इस तरह से loop बनता है, तो पैनल में इस तरह से loop connect किया जाता है, मैं इसका drawing पर भी एक video बनाऊंगा, लेकिन अभी आपको इ पुरी तरीके clear हो गया होगा, वीडियो पसन रहे तो please like, share and subscribe में चैनल, मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नए topic के साथ, तब तक के लिए, bye bye